स्वागत है आपका ज्ञान का डब्बा के एक और नए एपिसोड में। आज का टॉपिक है how to promote YouTube videos through Google AdWords. माने हम एक यूट्यूब पे किसी वीडियो को प्रमोट कैसे करें Google Adwords के जरिए। ज्ञान का डब्बा। हालांकि मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि जो भी आपके Watch Hours आते हैं Views के जरिए, जो आपको प्रमोट करने से मिला उस वीडियो को, वो Watch Hours आपके मोनेटाइजेशन में काउंट नहीं किए जाएंगे। हालांकि इसके प्रमोट वीडियो प्रमोट करने के दूसरे कई सारे फायदे हैं। उनमें से एक ये है कि जब आप वीडियो प्रमोट करते हैं एक पर्टिकुलर ऑडियंस के बीच में, तो आपको कई सारे नए लोग आते हैं आपके Channel पे, और उसमें से अगर कुछ ने आपके Channel को सब्सक्राइब कर दिया, जो कि होता ही है अक्सर, तो आपको वो नए सब्सक्राइबर ज़रूर काउंट होते हैं मोनेटाइजेशन के वक्त। तो आपके दो लक्ष्य होते हैं मोनेटाइजेशन के लिए। पहला लक्ष्य है एक हज़ार Subscribers पाना, दूसरा लक्ष्य है चार हज़ार घंटे का Watch Time करना। प्रमोशन के जरिए जो Watch Time आता है वो काउंट नहीं होता है मोनेटाइजेशन में, लेकिन प्रमोशन की वजह से जो Subscribers नए आते हैं आपके Channel पे वो ज़रूर काउंट होते हैं। तो कम से कम एक लक्ष्य को पूरा करने में आपको मदद ज़रूर मिलती है। ये तो हुआ पहला फ़ायदा। दूसरा, आप जिस वीडियो को मोनेटाइज कर रहे हैं, अगर वहीं पे उसी वीडियो की एंड स्क्रीन में या कुछ कार्ड्स ऐड कर दिया आपने आप ही के Channel के दूसरे वीडियोस के, और उन वीडियोस को जो Views मिलते हैं इस प्रमोशन के ज़रिए, या जो जो लोगों ने इस वीडियो को देखा चूंकि ये प्रमोट हो रहा है, उन्हीं लोगों ने आपके एंड कार्ड पे जो आपके Channel का दूसरा कोई वीडियो है उस पर क्लिक किया, या आपने कोई कार्ड्स डाल रखे हैं वीडियोस के बीच में, सजेशन कार्ड्स, उस वीडियो को क्लिक किया, तो उसके Views और Watch Time आपको ज़रूर काउंट होंगे। तो ये एक इनडायरेक्ट फ़ायदा है आपके दूसरे वीडियोस का Watch Time बढ़ाने का। आशा करता हूँ इस वीडियो के बाद आपको काफ़ी कुछ समझ में आएगा कि वीडियोस को किस तरह से प्रमोट किया जाता है, किस ऑडियंस के बीच में प्रमोट किया जाता है, और एक वीडियो प्रमोट करने से आपके बाकी के Channel को किस तरह का फ़ायदा होता है। चलिए देखते हैं अब किस तरह से किया जाता है वीडियो प्रमोट Google Adwords के ज़रिए। सबसे पहले हम यहाँ जाएंगे, हमने हमारा ही Channel खोला है ज्ञान का डब्बा। यूट्यूब स्टूडियो में हमको ऑप्शन है जहाँ डैशबोर्ड के नीचे वीडियोस लिखा है, उसमें हम किसी भी वीडियो को लेते हैं, जैसे कि how drones fly जो हमारा लेटेस्ट वीडियो है। वहाँ पे उसके सामने तीन डॉट्स है जहाँ ऑप्शंस है, वहाँ पे एक प्रमोट का Link है। अगर हम प्रमोट पे क्लिक करते हैं वो हमें ले जाता है Google Ads पे। यहाँ पे हम गेट स्टार्टेड पे क्लिक करते हैं और ये देखिए इस तरह से हमारा एक गूगल एड पे वीडियो बनता है। लेकिन जैसा कि मैंने पहले कहा, ये तरीका हम नहीं अपनाएंगे क्योंकि इसमें हम मैन्युअली कई सारी चीज़ें नहीं सिलेक्ट करते हैं और Google हमारे लिए सिलेक्ट करता है, और इस वजह से इस पे प्रमोट किया गया ऐड महंगा पड़ता है।
अभी रिसेंटली कुछ समय पहले हमने एक ऐड को प्रमोट किया था इस तरीके से, जिसमें कि हमारा कॉस्ट पर व्यू अराउंड एक रुपये पच्चीस पैसे या एक रुपये चालीस पैसे तक आ रहा था और वो बहुत महंगा है। जैसा कि मैंने कहा, हम प्रमोट करेंगे वीडियो को सीधा Google Ads के ज़रिए, वहाँ पे हमारा कॉस्ट पर व्यू काफ़ी कम आता है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। अब मैं जाता हूँ Google Ads पे और जो लोग अपना ऐड पहली बार प्रमोट कर रहे हैं, अपना वीडियो पहली बार प्रमोट कर रहे हैं यूट्यूब को, यूट्यूब पे, उन्हें एक टू थाउजेंड रुपीज़ का क्रेडिट वाउचर मिलता है Google Ads से। आपको केवल अपना ईमेल आईडी डालना है यहाँ पे और एक offer code, get offer code पे क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट ऑफर कोड पे क्लिक करते हैं, वो ऑफर कोड आपके ईमेल आईडी पे आ जाएगा जो कि रजिस्टर्ड है उस You Tube Channel के साथ। उस ऑफर कोड को आप लीजिए और जैसे ही आप साइन इन करते हैं Google Ads में, उसे आप पेस्ट कीजिए और आपके दो हज़ार रुपये आपको तुरंत मिल जाएंगे। फिलहाल हम साइन करते हैं Gyan का डब्बा के Google Ads में। अब जैसा कि देख रहे हैं आप, हमें यहाँ पे ऑप्शन दिया है न्यू कैंपेन का। हम न्यू कैंपेन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे हमें पूछा जाएगा कि इस वीडियो को प्रमोट करने का ऑब्जेक्टिव क्या है। हमें मैक्सिमम Views के लिए अपने वीडियो पे चूज करना है create a campaign without a goals guidance. उसके बाद आपको कैंपेन टाइप पूछा जाएगा, हमें क्लिक करना है वीडियो पे और उसके बाद कैंपेन सब टाइप पूछा जाएगा। यहाँ पे automatically custom video campaign clicked है और हमें उसी को सिलेक्ट करना है। हम आगे जाते हैं। अब हमें अपने कैंपेन को एक नाम देना है, तो वैसे तो इसको कोई भी नाम दिया जा सकता है, लेकिन हम इसे नाम देते हैं जो कि हमारा टॉपिक का नाम है, how to fly drones. Bidding strategy में आपको पूछा जाएगा, हमें मैक्सिमम सी पी वी और टारगेट सी पी एम का ऑप्शन आएगा, हमें मैक्सिमम सी पी वी चूज करना है। हमें यहाँ पे बजट्स एंड डेट में पूछा जाएगा, बजट और अमाउंट, हम इसे डेली चूज करेंगे और यहाँ हम डालते हैं three hundred rupees per day. यहाँ पे हमें पूछा जाएगा स्टार्ट डेट और एंड डेट। मैं यहाँ पे एंड डेट डालता हूँ। ये एंड डेट डालना ज़रूरी है, वरना ये हर दिन हमें चार्ज करते रहेंगे। थर्ड अगस्त की। हमें यहाँ नेटवर्क्स पूछा जाएगा, यूट्यूब सर्च रिजल्ट्स और यूट्यूब वीडियोस को सिलेक्ट रहने दीजिए, video partners on display network को अनसिलेक्ट कीजिए। यहाँ पे हमें लोकेशंस पूछी जाएगी, चूँकि ये वीडियो हिंदी में है हम इसे केवल इंडिया में प्रमोट करना चाह रहे हैं। यहाँ पे लैंग्वेज पूछा जाएगा, आपके ऊपर है आप किस लैंग्वेज में जो कंफर्टेबल है लोग उनमें प्रमोट करना चाहते हैं। चूँकि हमारा वीडियो हिंदी में है, मैं ये इसमें हिंदी चूज़ करता हूँ।
हमें इन्वेंट्री टाइप पूछी जाएगी, हमें यहाँ स्टैंडर्ड इन्वेंट्री लेनी है। इसमें हमें एम्बेडेड Youtubevideos select करना है एक्सक्लूडेड टाइप्स एंड लेबल्स में, और लाइव स्ट्रीम वीडियोस भी सिलेक्ट किया जा सकता है। हम इस एड ग्रुप को एक नाम देंगे यहाँ पे, और यही बात मैं कह रहा था, डेमोग्राफिक्स में आप खुद मैन्युअली सिलेक्ट कर सकते हैं आप क्या क्या ऑडियंस को सिलेक्ट करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे फीमेल और मेल दोनों को सिलेक्ट रखता हूँ, अननोन को डिलीट करता हूँ। इस वीडियो के लिए हमारी ऑडियंस रिलेटिवली यंग है, क्योंकि ड्रोन्स किस तरह से उड़ाना चाहिए या पहले ड्रोन्स किस तरह से उड़ा सकते हैं, ये जनरली यंग ऑडियंस को इसमें रुचि रहती है। सो मैं thirty five to forty four and above सभी को इसमें से निकाल देता हूँ। मैं मेरी ऑडियंस को एटीन टू थर्टी फोर के रेंज में चूज़ करता हूँ।
यहाँ पेरेंटल स्टेटस पूछा गया है और यहाँ मैं पेरेंट और not a parent दोनों को सिलेक्टेड रखता हूँ और अननोन को अनसेलेक्ट करता हूँ।
हाउस होल्ड इनकम, मैं top thirty percent household select करता हूँ, क्योंकि एक ड्रोन खरीदने में भी काफ़ी पैसे लगते हैं और उसे मेंटेन करने में, उसे एक्सेसरीज लाने में, तो इसलिए मैं प्रेफर कर रहा हूँ कि top thirty percent household incomes को मेरा वीडियो जाए ताकि मुझे मैक्सिमम इफेक्टिव रीच मिले। यहाँ पे ऑडियंस में स्पेसिफिक ऑडियंसेस दी गई है जिनकी कुछ स्पेसिफिक इंटरेस्ट हों, जो मुझे लगता है कि जिन जिन ऑडियंस को इन टॉपिक्स में इंटरेस्ट है वो ये वीडियो देखना पसंद करेगी। तो मैं सिलेक्ट करता हूँ मीडिया एंड एंटरटेनमेंट, टेक्नोफाइल्स, क्योंकि ड्रोन एक इलेक्ट्रॉनिक गैजेट है, नई टेक्नोलॉजी है, तो जाहिर सी बात है कि जो लोगों को टेक्नो टेक्नोलॉजी में इंटरेस्ट है वो रुचि रखते होंगे इस तरह के वीडियोस में। Digital marketing, lifestyle and hobbies, technology, तो मैंने इस तरह के इंटरेस्ट वाले लोगों को सिलेक्ट किया है। इससे क्या होता है कि मेरी टारगेटिंग, जो मैं चाहता हूँ जो जनता मेरे वीडियो को देखे, वो ज़्यादा शार्प होती है। अब इसमें मैं कुछ कीवर्ड सिलेक्ट करता हूँ जो मुझे लगता है इन कीवर्ड्स को जो ढूंढ रहे हैं वो लोगों को रुचि होगी। तो मैंने ये चार कीवर्ड्स डाले हैं। यहाँ मैं चूज़ करता हूँ स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स के बारे में, अगर कोई वीडियो ढूंढ रहा है तो उस वीडियो पे हमारा ऐड आना चाहिए। मैं यहाँ सिलेक्ट करता हूँ arts and entertainment, computers and electronics, internet and telecom, Real estate, travel and transportation. मैं ये इसलिए सिलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है जो लोग इन टॉपिक्स पे वीडियोस देखने जा रहे हैं और उन टॉपिक्स के पहले अगर हमारा how to fly drones video आता है तो उनको रुचि ज़्यादा होगी मेरा वीडियो देखने में। मैं यूट्यूब वीडियोस पे इसको प्लेस करूँगा। अब ये बहुत अहम चीज़ है, हमें एक बिड करना पड़ेगा, हम कितने पैसे पर व्यू में बिड करना चाहते हैं। तो कहने को तो ये, जैसे कि मैंने पहले कहा, एक रुपये, दो रुपये, तीन रुपये में भी जाता है, लेकिन हम शुरू करते हैं दस पैसे। तो मैंने बिड कर दिया दस पैसे पर व्यू पे कि दस परसेंट का एडजस्टमेंट, या मैं इसे बीस कर देता हूँ। मैं बीस परसेंट का एडजस्टमेंट इसमें मैं यूट्यूब को अलाउ करता हूँ, जो मुझे बिना पूछे कर सकते हैं। अब यहाँ मुझे वीडियो का लिंक शेयर करना है जिस वीडियो को मैं प्रमोट करना चाह रहा हूँ। तो ये और यहाँ मैं इस लिंक को पेस्ट कर देता हूँ। अब यहाँ पूछा जाएगा कि मैं किस तरह की वीडियो फॉर्मेट चाहता हूँ।
मैं वीडियो डिस्कवरी ऐड सिलेक्ट करूंगा।
यहाँ मुझसे एक हेडलाइन पूछी जाएगी मेरे वीडियो के लिए जो मुझे हंड्रेड वर्ड्स के अंदर लिखनी और डिस्क्राइब करना है। ये हो गई हमारी हेडलाइन। अब यहाँ मुझे डिस्क्राइब करना है कि वीडियो किस बारे में है। यहाँ मुझे एक और डिस्क्रिप्शन देना है। मैं अपने ऐड को एक नाम दे सकता हूँ और अब मैं इस कैंपेन को क्रिएट करता हूँ। ये हमारा कैंपेन रेडी हो चुका है जैसा कि Google हमें बता रहा है। अब हमें क्लिक करना है कंटिन्यू टू कैंपेन पे और ये हमारा कैंपेन तैयार है प्रमोट होने के लिए। जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, how drone fly, campaign status eligible है, मैक्सिमम सी पी वी हमने डाल रखा है। जैसे ही ये कैंपेन शुरू हो जाएगा हमें तुरंत अपने यूट्यूब Channel पे नज़र आने लगेगा कि उसके Views बढ़ रहे हैं और जैसे ही ये Views बढ़ेंगे हमें एट वेरियस स्टेजेस मैं हर दिन आके इसी साइट पे डैशबोर्ड पे देख सकता हूँ। ये डैशबोर्ड रिपोर्ट जनरेट करता है, ये बताता है कितना खर्चा हुआ है, मैक्सिमम कॉस्ट पर व्यू कितना है। ऐसा भी हो सकता है कि कुछ दिन यूट्यूब पे बड़े बिजी हों, कई एडवर्टाइजर्स उस पर एड्स डाल रहे हों, ऐसे दिनों पे हमारा जो बिड है वो शायद उतना ऑप्टिमल ना हो। और ऐसे दिनों पे ये भी हो सकता है कि हमारा जो अमाउंट है जो हमने इन्वेस्ट किया है पर डे, जैसे कि हमने तीन सौ रुपये इन्वेस्ट किए हैं, वो काफ़ी ना हो, तो Google Adwords कैंपेन को रोक देगा और हमें पूछेगा कि क्या हम अमाउंट बढ़ाना चाहते हैं जिसकी वजह से हमारा कैंपेन वापस शुरू हो जाए, या हम रोकेंगे तब तक जब तक कि यूट्यूब इतना बिजी ना हो और फिर हमारा कैंपेन शुरू हो। तो वो चॉइस हमारा है कि हम कितना जल्दी अपने Views बढ़ाना चाहते हैं और उस उस हिसाब से हम एक डिसीजन ले सकते हैं। तो जैसा कि आपने देखा, इतना आसान है अपने वीडियो को प्रमोट करना Google Ads के ज़रिए। बस आपको अपनी सही ऑडियंस चुननी है, सही सी पी वी बिड डालनी है और सही कॉलम्स को सिलेक्ट करना है और आप तैयार हैं अपने वीडियो को प्रमोट करने के लिए। अब वापस आते हैं उस बात पे जो मैंने वीडियो की शुरुआत में कही। मैंने कहा कि जो भी वीडियो आप प्रमोट करते हैं और उस प्रमोशन के ज़रिए जो Watch Time आता है वो आपके मोनेटाइजेशन में काउंट नहीं होगा, लेकिन जो Subscribers नए आते हैं वो ज़रूर काउंट होंगे। और अगर हम स्मार्टली कुछ चेंजेस करें हमारे वीडियो में तो हमारे दूसरे वीडियोस के Views बढ़ सकते हैं इस वीडियो के ज़रिए और उस वजह से हमारा Watch Time भी Channel पे बढ़ सकता है। तो आइए देखते हैं कैसे। तो अभी हम चुनते हैं उसी वीडियो को, how drones fly, जिसको हम प्रमोट कर रहे हैं। ये मैंने सिलेक्ट किया वीडियो को। यहाँ पे हमें ऑप्शन है एंड स्क्रीन का। जैसे कि आप देख रहे हैं वीडियो के एंड में हमें एक चॉइस मिलेगा, हम कोई भी एक या दो वीडियो को प्रमोट कर सकें। मैं यहाँ पे ये टेम्पलेट चूज करता हूँ। अब मैं अपने ही Channel से एक दूसरा वीडियो चुनता हूँ, अंडरस्टैंडिंग यूट्यूब एनालिटिक्स, और एक और वीडियो चूज करता हूँ, twenty social media content ideas for twenty twenty. तो जैसे ही कोई व्यूअर अगर अंत तक इस वीडियो को देखेगा उसे सजेस्टेड ये दो वीडियोस भी आएंगे, और अगर उन्होंने इन दोनों में से किसी पे भी क्लिक किया और इन वीडियोस को जो Views मिले वो मोनेटाइजेशन में ज़रूर काउंट होंगे। तो एक तो ये हो गया, हम इसे सेव कर लेते हैं। इसके अलावा हमारे पास ऑप्शन है कार्ड्स का। कार्ड्स वो चीज़ है जो शुरू में वीडियो में सजेशन बन के ऊपर आता है, आपने कई वीडियोस पे देखा होगा। तो हम इसमें भी एक वीडियो चुनते हैं, अपने ही Channel का कोई और वीडियो हम चूज करते हैं, your first drone, decide how to buy your first drone, क्योंकि इस वीडियो से मिलता जुलता है। जैसे कि आपने देखा सजेस्टेड your first drone, इस तरह से सजेशन आ जाएगा वीडियो के शुरुआत से ही। तो जैसे ही लोग ये वीडियो देखते हैं, ये देखने के बाद अगर उनको ड्रोन से ही रिलेटेड कोई और वीडियो देखना है जो कि हमारे Channel पर है, वो इस पर क्लिक कर लेंगे। तो ये ऑप्शन को हम सेव कर देते हैं। अब हम अगर इस वीडियो को प्ले करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे सजेस्टेड वीडियोस में your first drone आ चुका है। इस पर क्लिक करेंगे तो इस पर क्लिक करके ये वीडियो देखा जा सकता है।
मैं इसे फ़िलहाल बंद करता हूँ और अगर वीडियो के अंत तक लोग टिके रहते हैं हमारे साथ तो उनके ये दोनों वीडियोस का ऑप्शन आएगा जो हमने एंड स्क्रीन में डाल रखे हैं। तो अगर वो अंत तक रहे और उन्होंने इसमें से किसी भी एक वीडियो पे क्लिक किया तो और इस वीडियो को जो Views मिले वो Views भी काउंट होंगे, वो Watch Time भी काउंट होगा। तो इस तरह से अगर हम अपने वीडियो को प्रमोट करते हैं, हम उसके ज़रिए अपने Channel के दूसरे वीडियोस को भी बिना प्रमोट किए उनका Views और Watch Time बढ़ा सकते हैं। तो जब भी आप कोई वीडियो को प्रमोट करें अपने Channel पे, ज़रूर ख्याल में रखिएगा कि आप अपने दूसरे वीडियोस का भी Watch Time बढ़ा सकेंगे। इस तरह से इन तरकीबों से, इन Hacks के साथ आप ये कर सकते हैं। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा, आपको आपको इससे मदद मिलेगी और अब आप अपने YouTube channel पे जल्दी कोई वीडियो प्रमोट करेंगे। इन Tips को अपनाइए, अपने प्रमोट होने वाले वीडियो के साथ दूसरे वीडियोस को भी जोड़िए और देखिए आपका Channel किस तरह से आगे बढ़ता है। शुक्रिया हमारे साथ बने रहने के लिए और हमें प्रोत्साहन देने के लिए। हमने पाँच सौ Subscribers क्रॉस कर लिए हैं। मैं चाहूँगा कि जो लोग नए आ रहे हैं हमारे Channel पे, उन्हें अगर हमारे वीडियोस पसंद आए तो आप भी हमारे Channel को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.